Hello everyone, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन में हम प्रिपेयर एंड एग्जीक्यूट स्टेटमेंट का एक और सिनेरियो कवर करेंगे, जिसमें हम थोड़ा सा वेरिएशन करके डेटा रीड करने वाले हैं। ठीक है, इससे पहले वाले सेशन में हमने देखा था एक हमने एक Dynamic Sql Query बनाया था, जिसके थ्रू हमने मल्टीपल रिकॉर्ड्स फाइल से रीड किए थे किसी स्पेसिफिक कंडीशन के लिए। ठीक है, इस एग्जाम्पल में भी वैसा ही कुछ होगा, बट थोड़े डिफरेंट वे में। यहाँ पर कुछ चीज़ें चेंज होंगी, वो क्या है, वो कैसे होगी, वो मैं आपको प्रोग्राम के थ्रू बताऊंगा। बट उससे पहले हम क्या करेंगे, एक टेबल का डेटा देख के रिक्वायरमेंट को समझ लेते हैं पहले, और फिर उसके बाद में प्रोग्राम पे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे मैं एक क्वेरी रन कर रहा हूँ, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम sharmit वन, जो मेरा लाइब्रेरी का नेम है, स्लैश, और यहाँ पे फाइल का नेम हम देंगे स्टूडेंट्स। ठीक है, तो यहाँ पे ये कुछ डेटा आ गया। अब सपोज हमारी रिक्वायरमेंट ऐसी है कि हमें प्रोग्राम में हम एज ए इनपुट पैरामीटर कोई वैल्यू नहीं ले रहे, हमारे पास कोई वेरिएबल ऐसा है जिसमें किसी तरह से आउटपुट में हमारे पास उस वेरिएबल में किसी तरह से वैल्यू आ रही है, चाहे कुछ थर्ड प्रोग्राम से कॉल करने पे आ रही हो या कोई भी रीज़न हो सकता है ना, बट हमारा पैरामीटर रिसीव करने का कोई प्लान नहीं है इस एग्जाम्पल के लिए। अब वो वैल्यू हमारे पास एक वेरिएबल में है, उस वेरिएबल की वैल्यू, उस वेरिएबल में जो भी वैल्यू है वो हो सकता है प्रोग्राम में किसी रीज़न से चेंज हो जाए बाद में, या कुछ भी ऐसी कंडीशंस है, है ना। अभी तक तो हमने क्या किया था, यूज़र डिपेंडेंट बनाया था कि यूज़र जो भी वैल्यू प्रोवाइड कर रहा है वो उसके लिए क्वेरी रन करेंगे। बट अब क्या है, एक वेरिएबल पे वैल्यू डिपेंड करेगी। हो सकता है वो प्रो, प्रोग्राम वेरिएबल प्रोग्राम में मल्टीपल टाइम चेंज हो और हर बार अलग अलग रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आउटपुट आना चाहिए। तो वो कैसे होगा, उस वेरिएबल के थ्रू हम कैसे क्वेरी रन कर सकते हैं वो हम देखने वाले हैं। और उस वेरिएबल में हम कोई भी वैल्यू स्टोर कर सकते हैं, जैसे अगर सपोज मैंने हंड्रेड स्टोर किया तो वो फिर स्टूडेंट नेम हंड्रेड का स्टूडेंट हंड्रेड के लिए नेम लेके आएगा, स्टूडेंट नेम के लिए। ठीक है, तो देखते हैं इसका एग्जांपल कैसे यूज़ होगा। तो यहाँ पे हमने क्या किया, सबसे पहले हमने प्रोग्राम के अंदर एक कांस्टेंट डिक्लेयर किया है। यहाँ पे पीआई की नीड नहीं है क्योंकि पीआई अब हम नहीं यूज़ कर रहे हैं, पीआई मतलब पैरामीटर कोई रिसीव नहीं कर रहे। तो यहाँ पे ये क्या करेगा, SQL state underscore valid name से एक सबसे पहले एक कांस्टेंट बनाएगा फाइव टाइम ज़ीरो के साथ में, और इस कांस्टेंट को हम यूज़ करेंगे अपनी क्वेरी को वेरीफाई करने के लिए, क्योंकि जब भी हम कोई क्वेरी को एग्जीक्यूट करते हैं तो वो कुछ एसक्यूएल स्टेट रिटर्न करता, स्टेटस रिटर्न करता है, और उस एसक्यूएल स्टेटस को हम इससे मैच कराएंगे। अगर वो फाइव टाइम ज़ीरो या इस कांस्टेंट के इक्वल आ रहा है तो उसका मतलब है हमारी क्वेरी जो है वो प्रॉपरली एग्जीक्यूट हो गई। बट अगर किसी रीज़न से वो इक्वल नहीं आ रहा है तो उसका मीनिंग ये है कि वो क्वेरी में कुछ इश्यू है और अकॉर्डिंगली हम मैसेज प्रिंट कर देंगे। ठीक है, इसके बाद में हमें कुछ वेरिएबल्स की नीड है। वो वेरिएबल्स क्या क्या है? पहला वेरिएबल है हमारे पास S Q L S T M T, जो कैरेक्टर हंड्रेड का है, ठीक है। इस एस टी एम टी में हम क्या करेंगे, हम हमारी स्ट्रिंग को बिल्ड करेंगे। जो जो भी क्वेरी आप बिल्ड करना चाहते हो वो यहाँ पे बिल्ड होगी और फिर हम उसको बाद में यूज़ करने वाले हैं। W underscore student name एक वेरिएबल बना के रखा है। ये वेरिएबल क्या करेगा, जो भी आ, आपका डेटा है, है ना, जो भी आ, आपका डेटा रिट्रीव होगा उस क्वेरी से, उसमें जो जो भी डेटा आ रहा है वो उसको स्टोर करने के लिए एक वेरिएबल बनाया हमने स्टूडेंट नेम को स्टोर करने के लिए, जो क्वेरी रिटर्न करेगा। उसी तरह से हमारे पास W underscore student I D variable भी है। ये भी क्या करेगा, जो भी डेटा हमारे पास आ रहा है स्टूडेंट आईडी का, उसको स्टोर करने वाला है। और रिजल्ट वेरिएबल को हम यूज़ करते हैं लास्ट में डेटा पॉपुलेशन के लिए, क्योंकि इसका लेंथ काफ़ी बड़ा है तो इसको ट्रिम आउट करके इसमें स्टोर करेंगे और फिर जो भी डेटा आया उसको प्रिंट कर देंगे। ये हमने पहले भी देखा था, है ना, ठीक है। तो उसके बाद में हमने क्या किया, कमिटमेंट कंट्रोल को सेट किया ऑप्शन नन पे। अब देखते हैं यहाँ पे क्या हो रहा है। अभी जैसे कोई पैरामीटर नहीं है, बट आप देख रहे हो यहाँ पे मैंने एक वैल्यू को ऐसे ही असाइन किया हुआ है। आप इसको ऐसे हार्ड कोडेड मत समझना, मतलब हार्ड कोडेड में तो क्या होता है, हम डायरेक्टली वैल्यू क्वेरी में पास कर रहे हैं, बट यहाँ पे अभी इस प्रोग्राम में ये वेरिएबल हंड्रेड पे सेट है। हो सकता है इसी लाइन के बाद में फिर से ये वेरिएबल टू हंड्रेड पे सेट हो किसी कंडीशन के अकॉर्डिंग। वो डिपेंड करेगा कि उस वेरिएबल में मूवमेंट क्या हो रहा है, है ना। फिक्स नहीं है ये कि हमेशा हंड्रेड ही होगा, हो सकता है किसी रीजन से लॉजिक में अभी अपन ने नहीं रखा, बट ऐसा लॉजिक भी हो सकता है कि इफ एल्स कंडीशन के बेसिस पे ये वैल्यू सेट हो रही हो। तो जो भी वैल्यू उस वेरिएबल में है हमें उसके थ्रू डेटा फेच करना है। तो अब इसको कैसे यूज़ करेंगे क्वेरी में। नॉर्मली क्या होता है, प्रिपेयर और एग्जीक्यूट हमेशा यूज़ होता है अपने होस्ट वेरिएबल के साथ में, आ, जो प्लेस होल्डर के साथ में, क्वेश्चन मार्क के साथ। बट यहाँ पे हम थोड़ा सा एक वेरिएशन भी देख रहे हैं कि अगर प्लेस होल्डर के, ठीक है, वो हमने प्रीवियस एग्जांपल में समझ लिया कि कैसे प्लेस होल्डर्स यूज़ करते हैं, बट कंडीशन ऐसी हुई जहाँ पे हमारे को सिर्फ वेरिएबल का यूज़ करना है तो हम क्या करेंगे। तो उस केस में सिंपली हम क्या करेंगे, इस तरह से एक स्ट्रिंग प्रिपेयर करेंगे। तो यहाँ क्या किया है, select star from students, line change किया, स्पेस दे के extra, where student ID equal. अब इस वेरिएबल को यहाँ पास करने के लिए हम क्या करेंगे, तीन सिंगल कोट लगाएंगे। ये इसका फॉर्मेट है, तीन सिंगल कोट लगाना है, प्लस लगाना है, फिर आपको वेरिएबल का नेम लिखना है, फिर से प्लस लगा के तीन सिंगल कोट से क्लोज करना है। ये सिंगल कोट है इस वाले स्ट्रिंग का एंड। क्लियर हुआ? नॉर्मली क्या होता है, जब हम इस तरह का प्रोग्राम देखते हैं तो इससे कंफ्यूज हो जाते हैं कि ट्रिपल सिंगल कोट क्या है। तो ये ये इस पूरे पोर्शन को आप एक पोर्शन समझो, triple single quote plus variable का name plus triple single quote. तो ये क्या करेगा, ये पूरी इस वैल्यू को मूव कर देगा। यहाँ पे हम देखेंगे डीबग में कैसे ये वैल्यू मूव हो रही है, ठीक है। उसके बाद में हमने क्या किया, स्टेटमेंट को प्रिपेयर किया। यहाँ से प्रोसेस से वही सेम हो जाएगा, बट मेन जो डिफरेंस था प्रीवियस सेशन और इसमें वो ये था कि यहाँ पे हम कोई प्लेस होल्डर यूज़ नहीं कर रहे, हमने डायरेक्टली वेरिएबल में जो वैल्यू उसको मूव कर दिया। ठीक है, तो उसके बाद में यहाँ पे प्रिपेयर किया हमने स्टेटमेंट को इस स्ट्रिंग से। उस स्टेटमेंट के प्रिपेयर होने के बाद में कर्सर को हमने प्रिपेयर किया, तो declare student data multiple record हो सकते हैं, इसलिए हम कर्सर के थ्रू मूव कर रहे हैं। तो यहाँ पे डिक्लेयर किया स्टूडेंट डेटा कर्सर STMT1 के लिए और फिर कर्सर को ओपन कर दिया। कर्सर को ओपन करने के बाद में इसमें कोई वैल्यू के पास करने की नीड नहीं थी क्योंकि कोई प्लेस होल्डर नहीं है, तो इस वजह से यहाँ पे आएगा ओपन स्टूडेंट डेटा, सिर्फ कर्सर को ओपन कर रहा है। फिर हमने एक लूप चलाया, वो लूप चलेगा जब तक हमारा एसक्यूएल स्टेट जो है वो इक्वल है एसक्यूएल स्टेट अंडरस्कोर वैलिड के, और फिर हम फेच करेंगे डेटा अपने कर्सर से वन बाय वन जो भी आपका होस्ट वेरिएबल है उसके अंदर। तो ये वैल्यूज हमने स्टोर कर ली स्टूडेंट आईडी में, स्टूडेंट नेम में। ठीक है, स्टूडेंट आईडी में पहले वैल्यू फोर्सफुली जा रही है जो हंड्रेड हमने सेट की हुई है, और उसके बाद में जो भी क्वेरी लेके आएगा, ऑल्दो वो सेम ही लेके आएगा क्योंकि सेम ही स्टूडेंट आईडी के लिए हम नेम ले रहे हैं, तो वो यहाँ पे स्टोर हो जाएगा। ठीक है, ये आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो इजीली। मैं जस्ट आपको एक स्ट्रक्चर बता रहा हूँ, एक एग्जांपल शो कर रहा हूँ जिससे आप क्लियर हो जाए कि हाँ एक्चुअल में हो क्या रहा है। इसको फेच करने के बाद में हम बेसिक वैलिडेशन करेंगे। तो यहाँ पे मैं चेक कर रहा हूँ एसक्यूएल स्टेट के लिए, अगर एसक्यूएल स्टेट जो है वो वैलिड है तो सिंपली रिजल्ट में ट्रिम करके स्टूडेंट नेम डाल देंगे, डिस्प्ले कर देंगे स्टूडेंट नेम को, डिस्प्ले कर देंगे रिजल्ट को। ठीक है, स्टूडेंट आईडी और रिजल्ट को। एल्स if condition अगर 2000 मिलता है तो इसका मतलब है एंड ऑफ फाइल आ गया, तो यहाँ पे एंड ऑफ फाइल आ जाएगा और लीव कर देंगे लूप को। एल्स कंडीशन में ये डिस्प्ले कर देगा एरर, ये एक जेनरिक सा एरर मैंने लिख दिया और एसक्यूएल स्टेट शो करके लीव करके बाहर आ जाएगा। बाद में एंड और एग्जैक एसक्यूएल करके क्लोज कर देंगे student cursor, student data cursor को, और INLR on हो गया। तो ये तो हो गया हमारा पूरा प्रोसेस। इसको करते हैं कंपाइल एक बार के लिए, कॉल करते हैं, तो आप देखोगे ये हंड्रेड और इसने नेम प्रिंट कर दिया और एंड ऑफ फाइल प्रिंट कर दिया क्योंकि लास्ट में उसको एक ही रिकॉर्ड मिला यहाँ से। सिमिलरली अगर ये वैल्यू मैं चेंज करके आपको अगर दिखाऊं, यहाँ पे अगर इसको हम 600 कर दें तो कोई वो मल्टीपल वैल्यूज़ के लिए भी वर्क करेगा। तो ये करा मैंने इसको 600, इसको किया कंपाइल और कॉल, तो 600 नेम, 600 नेम और एंड ऑफ फाइल। तो जो भी वैल्यू होगी उस अकॉर्डिंग ये आपका डेटा फेच करके लाएगा। अब देखते हैं कि जो मेन पोर्शन इस सेशन में हमने कवर किया ये एक्चुअल में बन कैसे रहा है, कैसे बिल्ड हो रहा है, वो देखना जरूरी है। तो इसको करते हैं यहाँ से डीबग। डीबग के लिए इसको पहले डीबीजी व्यू से सोर्स में कंपाइल कर लेंगे। तो यहाँ पे करा स्टार सोर्स और ये हो गया एंटर। तो ये कंपाइल हो गया सोर्स से। अब इसको करेंगे डिबग। डिबग के लिए इसको करते हैं कॉपी, यहाँ पे लिखेंगे S T R D B G F four, paste किया इसको। पेस्ट करने के बाद में यहाँ पे सिंपली जाएंगे, येस करेंगे, येस करने के बाद इधर भी और एंटर कर देंगे। कुछ सेकंड्स के बाद में ये डिबग की स्क्रीन शो करेगा। उस डिबग की स्क्रीन पे हम ब्रेक पॉइंट सेट करेंगे और फिर अपने फ्लो को स्टेप बाय स्टेप मूव करके एक एक स्टेप पे देखेंगे कि क्या प्रोसेस कर रहा है प्रोग्राम। ठीक है, तो यहाँ पे करते हैं इसको B R one, break point one लगाया हमने, एफ टेन किया और कॉल करेंगे प्रोग्राम को। तो यहाँ पे डायरेक्टली कॉल करेंगे प्रोग्राम एफ टेन। तो पहले यहाँ पे वैल्यू असाइन हो गया स्टूडेंट आईडी में, फिर S Q L S T M T बना। अब S Q L S T M T को अगर एफ इलेवन करते हैं तो देखो क्या आ रहा है, select star from students where student I D is hundred. ये कैसे आया? क्योंकि हमने यहाँ पे जो वेरिएबल मूव किया था डायरेक्ट उसकी वैल्यू उसने पिक कर ली और ये सिंगल कोट आ गया। तो इस तरह से ये एक्चुअल जो स्ट्रिंग बनी वो अपनी ये वाली बनी। अगर इसी स्ट्रिंग को हम यहाँ पे इसे कॉपी करते हैं, सिंपली कॉपी करके इसको यहाँ पे मूव करके पेस्ट करके एंटर करें तो देखो यहाँ भी डेटा आ रहा है। तो अगर आपका रन टाइम कोई इशू हो रहा है तो आप सिंपली पहले क्वेरी को भी इस तरह से देख के मैच करवा सकते हो वहाँ रन करके, क्योंकि यहाँ पे आपको कुछ भी चेंज नहीं करना है, ये आपकी एज इट इज़ क्वेरी चलनी चाहिए, क्योंकि यहाँ कोई होस्ट प्लेस होल्डर नहीं है, हम डायरेक्ट वैल्यू मूव कर रहे हैं, है ना। उसके बाद में ये सिंपल फिर प्रिपेयर करेगा, ओपन करेगा और फिर लूप में इटरेट करके जो भी वैल्यूज़ है वो प्रिंट करके एंड में एंड ऑफ फाइल प्रिंट होगा और फिर कर्सर क्लोज करके I N L R on कर देगा। तो ये एक बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल हमने देखा जिसमें हमने समझा कि अगर रिक्वायरमेंट ऐसी जहाँ पे हमारे को किसी प्रोग्राम वेरिएबल को ही इंक्लूड करके क्वेरी बनाना है तो वो कैसे होगा। अभी हम सिर्फ एक वेरिएबल इंक्लूड कर रहे हैं, हो सकता है बहुत सारे कंडीशंस हो जिसमें अलग-अलग वेरिएबल्स के थ्रू हमारे को क्वेरी बिल्ड करना हो, तो वो कैसे होगा वो हमारे को देखना है। अ, हमारा टारगेट था और वो हमने इस एग्जांपल के थ्रू कंप्लीट कर लिया। तो अब हमारे को दोनों वेज आते हैं, अगर हमारे को प्लेस होल्डर के थ्रू एक Dynamic Sql Query बनानी है वो बना सकते हैं, और अगर प्रोग्राम के अंदर कोई वेरिएबल है जिसके थ्रू हमारे को Dynamic Sql Query बनाना है तो वो भी हम बना सकते हैं। तो इस सेशन के लिए इतना ही था। नेक्स्ट सेशन में बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching tech Sharmit.